शुमहापुरान की कथा कह रही है कि दुनिया के सारे तीरत नहीं जा सकते पर्थवी के सारी नदियों में इसनान नहीं कर सकते पवीत्र नदियों में आप इसनान नहीं कर सकते या किसी भी तीरत में जाकर एक रात्री भी विश्राम नहीं कर सकते या हमने जिन्दगी में कोई दान करा, ना करा, कोई पुण करा, ना करा, कोई सतकर्म करा, ना करा, कोई शास्त्र पढ़ा, ना पढ़ा, कोई शास्त्र सुना, ना सुना, उसके बाद भी श्यू महा पुराण की कथा करती है कि एक दिन में अगर मात्र एक बार भी आप शंकर क कि शिवालय में प्रवेश कर गए या मंदिर में प्रवेश कर गए तो सारे तीरत सारी नदियां सारे सरोवर सारी बावडी सारे तलाब सारे कुंड के इस नान का पुन्य दान का पुन्य प्राप्त हो जाता है केवल शिवतत्व को प्राप्त कर लेने शुमहापुरान की कथा कह रही है कि घर में जो दिया होता है वो दीपक भी कोई साजरन नहीं होता है उस दीपक के भी महत्वता है उस दीपक का भी बंडन है मारा है एक बात और बहुत अच्छे से सुनिया जो साहिद आपकी जिन्दगी को सवाद साहिद आपके जीवन को सवाद मेरी जीजियों मेरी जीजाओं मेरी बेटियों बैटाओं कभी कभी मुका लगया शंकरभगवान के शिविलिंग के पास में आप बेठे हैं यहां तक सास्तर कहता है कि घर में अगर किसी को बहुत तेज बुखारा गया है बहुत तेज बुखारा और बच्चा उस बुखार में तप रहा है बहुत तप रहा है मारत तुम जिस दिये में भगवान की आर्थी उतारते हो जिस दिये से तुम भगवान की पूजन करते हो कभी मुक्ता लगए और आप पूजन करने के लिए गाएंगे कभी पूजन करने के लिए और आपको शंकर भगवान के शिविलिंग के पासमे या शंकर भगवान के शिविलिंग के उपर कनेर का गर पीला फूल देखा है ना आप लोग ना अरे बोलो तो जमके देखाए कनेर का यदी पीला फूल शिवलिंग के आसपास में या शंकर भगवान के उपर कहीं रखा हुआ विद्धिक जाए विशं परिस्थतिकों बहुत हिम्म marijuana हारते हुआ तब ही भगवान अकेले में एकान कमें आप पहुचें उनके पूजन के लिए उनके कनेर का पुष्प वहां रखा जाहे चाहे वो जलाधारी पर रखाओ, चाहे वो शिवलिंग के पास में रखाओ, शिवलिंग पर रखाओ, उस कनेर के पुश्डों को, अगर आप पांच जगा का इस पर्ष करा कर, अपने हिर्दाई की बात केकर बापिस महादेव को समर्पित कर देते हो, तो भी मेरा महादेव तुमारे दुख का निवारण अगल देता अब वो पांच स्थान पहला गणेश जी गणेश जी का जो स्थान होता है वह जब दूसरा शडानन्द कारती की तीसरा अशुक सुंदरी वाला चोथा जलाधारी जो उपर से बूंद बूंद जलनी से गिदा रही है जया विशहरा शामली बारी दौतली देव शंकर जी की पांच बेटने और पांचवे लंबर का है शंकर भगवानक के जो कैसे वर्णन किया जाए तृषूल के तीन भागवति करें दर्शन आप लोगने यह से सामने तृषूल लगा है इस तृषूल के ऊपर देखेंगे तो तीन भाग देखेंगे नजर आ रहे हैं तृषूल का जो तीन भाग होता है उस तीन भाग का जहां ज्वाइंड होता है जहां मिलता है एक जगा पर देखो तीन भाग एक जगा पर मिले होता है तीन भाग का जहां मिलन होता है पंचम इस्थान यह पांचवे इस्थान यहा हम तीन महीना भी नहीं कहेंगे, हम तो कहेंगे, अगर ज्यादा दुख है, तीन दिन इंतजार करना, मेरा बाबा उद दुख को मिटाएगा। तीन महीना भाइबे बहुत दूर, पर करना है दिल से, और कई तरह के दीपक अगर बिःफ का भी विधान बढ़नन किया गया है, यहां तक सथर कैता है कि घर में अगर किसी को बहुत तेज बुखार आ गया है, बहुत तेज बुखार, और बच्चा उस बुखार में तप्रा तुम जिस दिये में भगवान की आरती उतारते हो ऋस दिये की नीचे डाल दीजिए और उस दिये को पाणी की बाल्टी में धो दीजिए और कौन सी बाल्टी के पाणी से बच्चे को इसनां करatharent पानी से उस बच्चे को इसनान करा दीजिए 15 से 20 मिनिट आदा घंटा लगे का बड़ी बेचेन दिख रही हो तुम क्या वाते पार्वती जी कती है कि देवरत काश्मीर प्रदेश का एक भक्त देवरत बेलपत्री के व्रक्ष के नीचे बेटकर आपका मंत्र जाप कर रहा है मैं आपको जगाना नहीं चाहती थी पर बेलपत्री के व्रक्ष के नीचे लच्मी जाडू लगाती है सरसती भीना मजाती है इंद्रानी उस बेलपत्री के व्रक्ष के नीचे जलका सीचन करती है के 30 कोटी देवी देवता उस बेलपत्री के व्रक्ष की जड़ में विराज लिया जाता है तो वो 33 करोड़ बार 33 कवटी बार गिना जाता एक मंत्र केबल नमस्षीवाए ओम लिए अच्छा वाला घी चाट के लाना अच्छी कमपनी का लाना और जब यग्द करने वेठे पूजन करने वेठे बगवान का तुपाट पूजन करवाई पूजा वाले दुकान पे बोलना कि पूजा का घी चाहिए तो वो पूजा का समान बेचने वाला वी तच्छतूर था उसने पूजा का ही घी दिया तो इन्हें पूजा वह यार ये घी कित्ते का तो कि 80 रुपे का तुस्या अधा गिलो तो कि पूजा का अया अरत की भोमी पर इस मृत्ति लोक में पूरे विश्व में एसे कई घर हैं जिनके घर में गुजारा करने के भी आफ़त है पहने के कपड़े नहीं किसी के यहां पर भोजन नहीं किसी के यहां जमीन नहीं किसी के यहां दुकान नहीं कोई-कोई पूरी जिंदगी किराई के मकान में निकाल देता है नहीं मेरा एक निवेदन है इस कथा को जितने चत्रपती संभाजी नगर के श्रोता बाही बेहन श्रवण कर रहे हैं उनसे निवेदन करूँगा आप हात का ठेला लगा रहे हो, सबजी का ठेला लगा रहे हो, फल का ठेला लगा रहे हो, भक्के की जिन्दगी जी रहे हो, दरवाजे पर बेटे हो, कहीं ना कहीं तुम दास भाव की जिन्दगी जी रहे हो, तकलीप में जिन्दगी जी रहे हो, बहुत दुख की जिन्दगी की जी रहे हो बहुत कष्ट की जिन्दगी जी रहे हो उनसे केवल निविदन करूंगा तीन महीने कि दो जगा पर जल चड़ाना प्रारम कर दीजिए केवल तीन महीने एक संकर भगवान के शिविलिंग पर